आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं गुणनखंड करना। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे दो एग्जाम्पल यहाँ पे लिखे हुए हैं, पहला और दूसरा। और आप विश्वास नहीं करेंगे, अगर आप इन दो एग्जाम्पलों को अच्छी तरीके से सीख लेते हैं तो भाई साहब कोई सी भी किताब उठा लेना, नौ से लेके बारह तक, और चाहे जहाँ की कंपटीशन की भी उठा लेना, आपसे सवाल बनेगा। और आपको मुझसे वादा करना होगा कि सर हम वीडियो को ध्यान से देखेंगे तभी आपसे बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा, क्योंकि आप लोग ऐसे ही करके आए हो हमारी वीडियो में, तो यार थोड़ा तो वक्त दो सिखाने का। यहाँ पर क्या करा जाता है गुणनखंड करने में, हम आपको पहले ही बता दें, मूल या शून्य ज्ञात करे जाते हैं, x के दो मान आते हैं, उसी को मूल या शून्य कहा जाता है। कई कई बच्चे क्या होता है कि ट्रिक बताते हैं लोग और वो समझ नहीं पाते। कैसी ट्रिक? वो कहते हैं कि हमें ऐसी दो संख्याओं को ढूंढना है जिसका गुणा करने से दस आ जाए और जोड़ने से सात आ जाए। तो बच्चे ढूंढते रहते हैं, मिलते ही नहीं है। और चलो मान लो ये मिल भी गई तो क्या होता है, कई बार बड़ी संख्याएं आ जाती हैं। कह देते हैं कि ऐसी दो संख्याएं ढूंढिए जो गुणा करने से हमें एक सौ छब्बीस आए और जोड़ने से पचास आए। बच्चे घूमते रहते हैं, फिरते रहते हैं, उनको समझ में ही नहीं आता। तो आज के इस वीडियो में बेसिक और हाई लेवल का समझा देंगे, जिससे क्या होगा कि आप बिल्कुल क्लियर तरीके से गुणनखंड करना सीख पाएंगे। और कई बच्चे तो कॉमन नहीं ले पाते, इसलिए हमने ये दूसरा एग्जाम्पल लिया है कॉमन सिखाने के लिए। कॉमन का मतलब जब दो दो जोड़े बन जाते हैं, ठीक है। तो वीडियो के एंड तक बने रहना, अब आपको सिखाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये पहला एग्जाम्पल है, x square plus seven x plus दस बराबर जीरो। तो यहाँ पर आप सबसे पहले करेंगे स्टेप वन, आप सीखेंगे क्या है स्टेप वन। स्टेप वन में क्या करा जाता है, एक्स स्क्वायर का गुणांक, ये है एक्स स्क्वायर। एक्स स्क्वायर का गुणांक का मतलब कहलाता है उसके बगल का, उसके गुणा में क्या है, यहाँ पे कुछ नहीं है तो एक है। जैसे यहाँ पे एक्स स्क्वायर के गुणांक में दो है तो कोई बात नहीं, दो मिल गया तो दो हो गया, और यहाँ पे कुछ नहीं था तो एक मान लिया। अब एक का गुणा आपको किससे करना है, इससे, लास्ट वाले अचर पद से, ठीक है। ये आपकी स्टेप वन है। गुणा करेंगे तो साहब दस आएगा, आ गया दस। अब आपको क्या करना है, दूसरी स्टेप ये देखना है, ये वाला चिन्ह देखना है क्या है, जोड़ का सात, यानी कि जोड़ने से सात। कहने का मतलब ये है कि हमें ऐसी दो संख्याएं ढूंढना है, गुणा करने से दस आ जाए, उन्हीं दो का आपस में गुणा कर दें तो दस आ जाए और जोड़ दें तो सात आ जाए। अब आप कैसे ढूंढते रहेंगे, ऐसे अंधाधुंध थोड़ी ना ढूंढते रहेंगे। तो यहाँ पर कैसे ढूंढेंगे, देखो इस दस का, इस दस का गुणनखंड यानी फैक्टर करेंगे तो देखो दो पंचे दस और पाँच कम पाँच। अब देखो वो आपकी दो संख्या मिल गई। अगर हम क्या करेंगे, पाँच और दो का गुणा कर देंगे तो दस आ जाएगा और हम पाँच और दो को जोड़ देंगे तो सात आ जाएगा। यही तो चाहिए था, जोड़ने में सात और गुणा करने में दस। ऐसी दो संख्या ढूंढनी थी तो वो कौन सी है, पाँच और दो, पाँच और दो। इतना सरल है ढूंढना। ये आपका स्टेप टू था। कौन सा स्टेप टू था, यहाँ पर हम आपको बता दें ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अब इसको मिटा लेंगे। अब तो आपको समझ में आ गया होगा कि क्या करा है हमने, है ना।
आपको देखो हर चीज समझ में आ जाएगी, बस पैनिक बस नहीं होना कि सर ये क्या हो गया क्या हो गया, अपने आप समझ में आ जाएगा लास्ट में, है ना। क्या कर लेते हैं और अच्छी तरीके से यहाँ पे साफ यहाँ पे कर लेते हैं। इसके बाद क्या होगा, देखो ये आप एक्स स्क्वायर जहीं का तहीं उतार लीजिए, ठीक है, ये प्लस है तो प्लस उतार लीजिए। इस सात के जगह आप लिखेंगे पाँच प्लस दो, जो हमने अभी दो संख्या ढूंढी है, ठीक है, प्लस है, फिर क्या है आपका एक्स, तो एक्स लगा लो इनटू में, फिर प्लस है तो प्लस लगा लो, फिर दस है तो दस बराबर जीरो। अब आप क्या करेंगे, देखो ये एक्स स्क्वायर, अब जे पाँच का गुणा होगा एक्स में, प्लस पाँच का गुणा कैसे होगा एक्स से, तो क्या हो जाएगा प्लस पाँच एक्स। अब प्लस दो का एक्स में होगा तो कैसे हो जाएगा प्लस दो एक्स हो जाएगा, और फिर क्या है प्लस दस बराबर जीरो। अब देखो यहाँ पे दो दो का इस प्रकार से जोड़ा बन रहा होगा, बन गया। अब यहाँ पे लिया जाता है कॉमन। अब कॉमन कैसे लेते हैं वो आप सीखिए। एक्स स्क्वायर का मतलब कहलाता है एक्स इंटू एक्स, यानी कि यहाँ पर दो एक्स हैं, समझ गए ना आप लोग। अब देखो अगर हम क्या कर लें, यहाँ पे एक्स कॉमन ले लें, क्या कर लें एक्स कॉमन ले लें। क्यों लिया एक्स कॉमन, क्योंकि यहाँ पर भी एक्स है और यहाँ पर भी एक्स है, है कि नहीं। तो अगर हम एक्स बाहर निकाल लेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे दो एक्स से एक एक्स निकाल लिया तो बचेगा एक एक्स, प्लस है तो प्लस लगा लो, ये एक्स अपन ने निकाल लिया, केवल यहाँ पे बचा पाँच, ये कहलाता है कॉमन। अब देखो यहाँ पे क्या कॉमन आएगा, यहाँ पे एक्स कॉमन नहीं आएगा, यहाँ पे एक्स कॉमन नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे तो एक्स है लेकिन यहाँ पे एक्स नहीं है, क्योंकि दोनों तरफ होना चाहिए जो चीज़ अपन कॉमन ले रहे हैं, तो एक्स कॉमन नहीं आएगा, दो कॉमन आ जाएगा। क्यों, संख्याओं में कॉमन यानी अचर पद में कॉमन कैसे लिया जाता है, ऐसी संख्या कॉमन ली जाती है जो दोनों कट जाए, बड़ी से बड़ी संख्या, बड़ी से बड़ी संख्या अपन को कॉमन लेना है जो दोनों को काट दे, तो बड़ी से बड़ी वो दो संख्या कौन है, एक दो है, तो क्या लेंगे अपन दो कॉमन ले लेंगे, प्लस दो, तो क्या बचेगा दो कम दो और एक्स है तो एक्स लगा लो, प्लस दो पंचे दस, ठीक है, बराबर जीरो। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये सेम आ गई, एक लिखने से कोई फायदा नहीं है भाई साहब, ये अगर आपकी सेम आ गई अंदर की तो समझ लेना आपका गुणनखंड ठीक है, अन्यथा नहीं तो गलत है। तो आप क्या करेंगे, जो एक बार सेम है वो लिख लेंगे इस प्रकार से, और फिर आप क्या करेंगे जो अलग है ये वाला एक्स और प्लस दो, सेम में से चाहे कोई उतार लेना, फिर ये लिख देना बराबर जीरो। अब अपन करेंगे मूल ज्ञात, अब लिखेंगे आप यदि, यदि x प्लस पाँच बराबर जीरो तो x बराबर क्या हो जाएगा, पक्षांतर करेंगे तो माइनस पाँच हो जाएगा। ये है भाई साहब शून्यक, इसे अपन मूल्य भी कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप क्या लगाएंगे, यदि क्या है x प्लस दो बराबर जीरो तो x बराबर क्या हो जाएगा माइनस दो, ये आपके शून्यक यहाँ पे दो आ चुके हैं, इन्हीं को हमें ज्ञात करना था जो हम यहाँ पे कर चुके हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये आपका दूसरा सवाल है, इसको भी हल कर लेते हैं। तो आपको सबसे पहले क्या करा जाता है, एक्स स्क्वायर का गुणांक और लास्ट वाले अचर पद का गुणा करते हैं, हमने आपको बताया था छः दूनी बारह हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा ना। अब देखेंगे ये वाला चिन्ह यानी माइनस, यानी घटाने से एक चाहिए, यहाँ पे कुछ नहीं है तो एक माना जाता है ना, जैसे हमने यहाँ पे बताया था।
एक माना जाएगा। तो यानी कि हमें ऐसी दो संख्याओं को ढूंढना है, अगर उनका हम आपस में गुणा कर दें तो क्या आ जाए, बारह आ जाए, और उनका हम आपस में घटा दें उन दो संख्याओं को तो क्या आ जाए, एक आ जाए। तो आपको आंख ही मीच के इसका फैक्टर कर देना है। क्या आएगा, दो छक्का बारह, दो तीन छः और तीन कम तीन। तो अगर इसका हम गुणा करेंगे तो आएगा चार, और ये तीन घटा देंगे तो आ जाएगा एक, और इन्हीं का अगर हम आपस में गुणा कर देंगे तो बारह आ जाएगा। तो आपकी वो दो संख्याएं मिल चुकी हैं, चार और तीन है वो। तो अब अपन क्या करेंगे, हल कर लेंगे। तो टू एक्स स्क्वायर है तो स्क्वायर लिख लो, प्लस है तो प्लस। अब एक की जगह क्या लिखेंगे यहाँ पे, चार माइनस तीन इंटू एक्स है तो एक्स लिख लो, माइनस है तो माइनस छः बराबर जीरो। अब क्या करेंगे आप, हल करेंगे आगे। Two x square plus four का एक्स में होगा तो क्या हो जाएगा, प्लस फोर एक्स। अब यहाँ पे देख सकते हैं प्लस माइनस माइनस, तो माइनस तीन का गुणा एक्स में होगा तो माइनस थ्री एक्स, माइनस छः है ये बराबर जीरो। अब इसके बाद क्या होगा, अब अपन इस प्रकार से यहाँ पे कॉमन लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कॉमन क्या आएगा, दो कॉमन आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दो से ये भी कट रहा और चार भी कट रहा। और देखेंगे यहाँ पर भी एक्स है और यहाँ पर भी एक्स है तो एक्स भी कॉमन आ जाएगा, यानी टू एक्स यहाँ पे कॉमन आ जाएगा। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे दो कम दो और एक एक्स बाहर निकाल लिया तो एक एक्स यहाँ पे बच जाएगा। अब यहाँ पे प्लस है तो प्लस लगाएंगे। अब दो दूनी चार, दो से एक चार को काटेंगे तो दो आएगा यहाँ पे, और x अपन ने ऑलरेडी निकाल लिया है तो यहाँ पे x नहीं बचेगा, और अपन एक हटा सकते हैं, कोई मतलब नहीं है एक लगाने से। अब यहाँ पर हम क्या लेंगे, माइनस तीन यहाँ पे कॉमन ले लेंगे। अब माइनस तीन कॉमन क्यों ले रहे हैं, क्योंकि तीन से तीन भी कट जाएगा और छः भी कट जाएगा, x कॉमन नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर x है, यहाँ पर x नहीं है। अब हम क्या करेंगे, जब माइनस तीन कॉमन लेंगे तो यहाँ पे आएगा x। अब सर आप कहेंगे प्लस का x क्यों आ रहा है, देखो माइनस थ्री एक्स में अपन ने तीन का भाग लगाया, माइनस तीन का, तो माइनस से माइनस कट गया, ठीक है। इसके बाद तीन से तीन कट गया, केवल बचा x, तो हमने x लिख दिया, ठीक है। इसके बाद क्या है, माइनस छः का भाग लगाएंगे अपन माइनस तीन से, तो माइनस से माइनस कट गया, तीन कम तीन, तीन दूनी छः, यहाँ पर क्या आएगा प्लस का दो, क्योंकि ये माइनस माइनस कट चुका है। और कई बच्चे यहीं पर गलती करते हैं, यहाँ पर वो माइनस लगाते हैं क्योंकि यहाँ पे माइनस लगा है, जो कि गलत है, है ना। अब आप कैसे करेंगे, जैसे मैंने आपको सिखाया है, और आपको पता है अगर ये संख्या सेम आ गई अंदर की तो आपका सवाल सही है। तो अब आप जो सेम है एक बार वो लिख देंगे इस प्रकार से, फिर जो बाहर है वो लिख देंगे टू एक्स माइनस थ्री। आप क्या लिखेंगे, आप यदि लगाएंगे यहाँ पे, यदि में क्या लिखेंगे, x प्लस दो बराबर जीरो, तो x का मान क्या आ जाएगा माइनस दो, ये आपका पहला उत्तर हो जाएगा। और ये यहाँ पे लिखेंगे आप यदि, ये क्या है टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा टू एक्स बराबर थ्री और एक्स बराबर क्या आ जाएगा थ्री अपॉन टू। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल सरल तरीके से आप यहाँ पे गुणनखंड करना सीख गए हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।